सद्गुरु, आपने इस तथ्य के बारे में जिक्र किया था कि यह पिछले कर्मों को बदलने की कोशिश के बारे में नहीं है। तो इसलिए क्या आप इरादे की शक्ति के बारे में बात कर सकते हैं और ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है? आपने किताब में सुंदर उदाहरण दिए हैं जो दिखाते हैं कि वही चीज़ जब आप अलग इरादे से करते हैं तो आपकी मंशा, आपके इरादे ही सब कुछ तय करते हैं कि आपके कर्म और इकट्ठा होंगे या नहीं।
तो एक बार ऐसे हुआ कि शंकरन पिल्लई अपने वकील के पास गए, उन्हें अपनी पत्नी से तलाक चाहिए था। वकील ने पूछा, क्यों, आप तो उनके साथ ठीक से हैं, क्या दिक्कत है? शंकरन पिल्लई ने कहा, उनके टेबल मैनर्स इतने खराब हैं, उनके टेबल शिष्टाचार इतने भयानक है, मैं अब उनके साथ नहीं रह सकता। पर वकील पूछता है, आप 18 साल से शादीशुदा हैं, अब जाकर आपको पता चला उनका टेबल शिष्टाचार खराब है? उन्होंने कहा, हाँ, तो कल दोपहर को ही मुझे टेबल शिष्टाचार पर किताब पढ़ने का मौका मिला। इसको पढ़ते ही मुझे पता चला कि उनका शिष्टाचार बहुत खराब है, तो मैं उन्हें तलाक देना चाहता हूं।
So
तो लोगों की मंशा लगातार बदलती रहती है।
Yeah.
किसी इरादे पर बने रहने का मतलब
means
मूल योजना पर बने रहना। बाकी का प्लान किसी भी तरह जा सकता है। ये एक सीधी लाइन में जाएगा या टेढ़ा या जिगजैग जाएगा, हम नहीं जानते। बहुत सारी जीवन परिस्थितियां हैं, पर मूल मंशा को एक जगह पर बनाए रखना है।
place. Your intent cannot be held unless you change your sense.
जब तक आप अपनी पहचान नहीं बदलते, आपकी मंशा कायम नहीं रह पाएगी।
If your identity is too much about or your or your emotion,
मतलब जब तक आपकी पहचान बहुत ज्यादा आपके शरीर या आपकी बुद्धि या आपकी भावनाओं से जुड़ी है, तो आप बस एक व्यक्ति की तरह ही काम कर सकते हैं।
you can only operate as an So your intent is very important, but at the same time, more than intent is a consequence of identity.
तो आपकी मंशा बहुत महत्वपूर्ण है, पर साथ ही मंशा से ज्यादा आपने जिस तरह की पहचान से खुद को जोड़ रखा है, मंशा उसका नतीजा है।
If you have taken the identity of being very, very uh, strong person, then you will see
अगर आपने एक बहुत ही मजबूत व्यक्ति की पहचान ली हुई है तो आप देखेंगे कि सबसे अच्छे इरादों के साथ भी सबसे बुरी चीजें हो सकती हैं।
the worst things could happen.
मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि धरती पर सबसे भयानक चीजें सबसे अच्छे इरादों के साथ हुई हैं।
I must tell you that the most horrific things on the planet have happened.
जो लोग मानते थे कि वे महान काम कर रहे हैं, उन्होंने सबसे भयानक काम किए।
People believe that they did the People who even today believe they are doing God's work, they do the most terrible now because intention without fixing identity uh,
आज भी जो लोग मानते हैं कि वे भगवान का काम कर रहे हैं, वो दुनिया में सबसे भयानक चीजें करते हैं, क्योंकि पहचान ठीक किए बिना इरादा बहुत शक्तिशाली हथियार बन सकता है।
weapon, the most
पहचान ठीक करना सबसे महत्वपूर्ण चीज है। आपकी पहचान कितनी छोटी है या कितनी बड़ी है, ये तय करेगा कि आपकी मंशा क्या है।
how small is your or how large is your identity, and what your is. Your ability to develop what sort of please understand, somebody who he also
मंशा पैदा करने की आपकी क्षमता, किस तरह की आपकी मंशा है, कृपया ये समझिए। कोई आदमी जो अपराध कर रहा है उसका भी एक मजबूत इरादा है। कोई जो कुछ और कर रहा है, कई देश, बिजनेस,
somebody who is many nations, businesses,
अतीत में हुए कई राज्य, वे सब मानते थे कि दुनिया जीतने का उनका एक बड़ा अच्छा इरादा था।
past, they all believed they had conquering the world.
और आपको उन मंशाओं के नतीजे पता हैं, ठीक है?
And you know the we have
हमने साम्राज्यवाद को झेला है, शायद यहाँ उतना नहीं, आपने भी कुछ हद तक झेला है, पर दुनिया के दूसरे हिस्सों में, अफ्रीका, एशिया में, हम साम्राज्यवाद का फल जानते हैं, उसकी वजह से हम पर क्या बीती है।
here you have also to some extent, but uh, in other parts we know the fruits of imperialism, what but in their mind, their intent,
पर उनके दिमाग में एक दुनिया बनाने का उनका ये इरादा एक शक्तिशाली, अद्भुत इरादा था, ठीक है?
intent of their idea of
तो ये बहुत ज़रूरी है कि पहले हम पहचान को ठीक कर लें।
So it's very important identity. If you fix the identity as not a limited identity,
अगर आप पहचान को एक सीमित पहचान न बनाकर सर्वव्यापी बना लेते हैं, तब मंशाएँ अपने आप ही बहेंगी।
see, whatever you identify, that always
देखिए, आप जिससे पहचान जोड़ते हैं उसके लिए आपकी मंशाएँ हमेशा सबसे अच्छी होंगी।
those You have a now you don't have to think I will do
आपको उन मंशाओं को पालने की जरूरत नहीं है। अगर आपका एक छोटा बच्चा है, अब आपको ये सोचने की जरूरत नहीं है कि मैं इस बच्चे के साथ बस अच्छा ही करूंगा।
You don't even have need a thought like you see it as your
आपको वैसा सोचने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आप जिसे अपना मानते हैं उसके लिए अपने आप ही सारी मंशाएं बन जाती हैं।
have to see.
आपको सारी दुनिया को अपना मानना है और ये वास्तव में आपका ही है।